गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं हूं आपके एजुकेटर पूर्णिमा अतर सिंह और हम आपकी वर्कशीट नंबर 47 करेंगे, जिसका सब्जेक्ट है सामाजिक विज्ञान। तो बच्चा एग्जाम के बाद आपकी ये पहली वर्कशीट है। तो यहाँ पे अभी जो ये सिलेबस कवर अप होगा इन वर्कशीट में, ये आपकी टर्म टू का सिलेबस होगा, ठीक है। तो हम हिस्ट्री का चैप्टर पढ़ रहे हैं सेकंड, दूसरा चैप्टर है ये आपके इतिहास का। एक और बात बता देती हूँ, इस चैप्टर को ऑलरेडी मैं अनअकैडमी पे स्टार्ट कर चुकी हूँ, ठीक है। और दूसरी चीज़, आप लोगों के लिए हिंदी मीडियम के लिए मैंने एक अलग से चैनल बनाया था, जो आप लोगों को जो Zoom Education का लोगो है उसके नीचे दिख रहा होगा, लिंक भी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो इस चैप्टर का जो लाइव हम लेंगे ना, पूरे ये चैप्टर जब इसकी कुछ वर्कशीट कवर अप हो जाएंगी तो इसका लाइव जो है उसी चैनल पे लिया जाएगा। ओके बच्चों, तो अब इसमें क्या होता है, यूरोप में बदलते हालात। अब ये यहाँ पे क्या है, वर्कशीट में तो आपको जैसे नोट्स बनाकर यहाँ पर दे दिया है। यूरोप में बदलते हालात का मतलब यहाँ पे है कि जैसे आपने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था फ्रेंच रिवॉल्यूशन, फ्रांसीसी क्रांति, उसके बाद लोगों में क्या बदलाव हुआ, उसके बाद यूरोप में और पूरे विश्व में क्या बदलाव हुआ। तो लोग जब पूरे विश्व में, पूरे ग्लोब पे सोचने लगे कि जब फ्रांस में ऐसा हो सकता है, समानता आ सकती है, ठीक है, स्वतंत्रता मिल सकती है, भाईचारा हो सकता है, लोग आ, लोगों को वोटिंग का अधिकार मिल सकता है, तो हमारे देशों में भी क्यों नहीं मिल सकता, ठीक है। यूरोप में फ्रांस एक ऐसा देश था जिसमें फ्रेंच रिवॉल्यूशन काफ़ी सक्सेसफुल रहा था। सब लोग बदलाव तो चाहते थे, लेकिन बदलाव ना एक जैसा नहीं चाहते थे। कुछ ऐसे थे जो चाहते थे कि बहुत धीरे धीरे क्या हो, बदलाव हो। हालांकि ये पुरातनवादी जो थे ना, कंजर्वेटिव जिनको बोला जाता है इंग्लिश में, तो इनका क्या था, ये वैसे चेंज को चाहते ही नहीं थे, बदलाव को बिल्कुल ही नहीं चाहते थे ये लोग। लेकिन जब इनको लग गया कि भाई फ्रांसीसी क्रांति के बाद बदलाव को रोक पाना क्या है, बहुत बिल्कुल मुश्किल है, तो इसीलिए इन्होंने स्वीकार कर लिया था कि बदलाव तो होगा ही। लेकिन ये ये चाहते थे कि एक तो जो पास्ट है, चाहे निरंकुश राजा रहा था, जैसे भी राजा रहा था, कि वो उसका सम्मान करना चाहिए, हमें अतीत का सम्मान करना चाहिए। और दूसरा ये चाहते थे कि जो परिवर्तन हो ना, एकदम से ऐसे नहीं कि आज ही वोटिंग शुरू हो गई, उथल पुथल भाई जो राजा है उसको उठा उखाड़ फेंका है, आराम आराम से होना चाहिए, धीमे धीमे होना चाहिए। ये हो गए पुरातनवादी जो कि हैं कंजर्वेटिव, ठीक है। फिर आते हैं रेडिकल। मतलब मैं हमेशा रेडिकल्स के फेवर में रहती हूँ, क्योंकि इनका क्या था, ये आ, इनका ये था कि चलो भाई जो चीज़ है, जो चेंज आना है वो जल्दी से आ जाए, ठीक है। ये चाहते थे कि भाई सभी को वोटिंग का अधिकार मिलना चाहिए, ठीक है, मत देने का, बहुमत मतलब सभी की सहमति से सरकार बननी चाहिए। इनमें से बहुत सारे लोगों ने महिला मताधिकार आंदोलन का भी समर्थन किया, और ये इसलिए भी मेरे फेवरेट है क्योंकि ये महिलाओं को सपोर्ट करते हैं और मैं तो महिला हूँ ही, ठीक है। ये बड़े ज़मींदार और संपन्न उद्योगपतियों को प्राप्त विशेषाधिकार के खिलाफ थे। यानी कि जो विशेष अधिकार मिलते थे ना कि भाई आप जमींदार हो या फिर आप बड़े उद्योगपति के बेटे हो तो आपको विशेषाधिकार जो कि आप लोगों ने पढ़ा था कि जो हमारे सेकंड स्टेट और फर्स्ट स्टेट को दिए जाते थे विशेषाधिकार, उनके भी ये लोग खिलाफ थे, उनको ये ख़त्म करना चाहते थे।
फिर ये निजी संपत्ति के विरोधी नहीं थे, ये ये नहीं कहते थे कि भाई आपके पास आपका पर्सनल घर नहीं होना चाहिए, आपके पास आपकी पर्सनल संपत्ति नहीं होनी चाहिए। ये चाहते थे कि भाई संपत्ति हो लेकिन सबके पास हो, ठीक है, कुछ ही लोगों के पास ना हो केवल, ठीक है। तो ये इनकी बात थी। तो ऑलमोस्ट हमें लग रहा है कि ये चारों पॉइंट हमें अच्छे लग रहे हैं। अब उदारवादी जो थे ना, उदारवादी आप कह सकते हो कि ये भी बदलाव चाहते थे और ये सभी धर्मों को बराबर, ये चाहते थे कि सभी धर्मों को सम्मान मिले, जगह बराबर मिले। ये ये चाहते थे कि जो जो शासक है ना, निरंकुश शासक है, उसका उसके पास मतलब ऐसे नहीं कि कोई भी उसकी पावर को कंट्रोल ही ना कर सके, अकेला वही सब कुछ डिसाइड कर सके, जैसे कि फ्रांस में होता था, ठीक है। तो दूसरा ये क्या चाहते थे कि ये जो व्यक्ति के अधिकार हैं उनके भी पक्षधर थे। अब एक जो इन, इनकी मुझे जो बात अच्छी नहीं लगती थी, ये क्या थे, ये चाहते थे कि वोटिंग ना सबको ना मिले, ठीक है। ये क्या थे, ये चाहते थे कि वोटिंग सभी को ना मिले, बस उन लोगों को मिले जो प्रॉपर्टी वाले हैं। तो ये चीज़ मुझे इनकी अच्छी नहीं लगती थी। आ, ये ये भी चाहते थे कि जो सरकार है, बेशक राजा ही हो, उस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये लोकतंत्र तो मान नहीं रहे हैं, वोटिंग तो सबको दे नहीं रहे। तो ये चाहते थे बेशक राजा ही बना रहे, लेकिन राजा को नियंत्रित करने के लिए एक न्यायपालिका होनी चाहिए और जो सरकार हो वो निर्वाचित संसदीय सरकार हो, प्रतिनिधित्वों की सरकार हो, ठीक है। तो ये ध्यान रहे बच्चा कि ये जो उदारवादी थे ये लोकतंत्रवादी बिल्कुल नहीं थे, क्योंकि ये सभी के वोट के अधिकार में नहीं थे। अब हुआ क्या, यहाँ के बाद जो चीज़ें होने लगी, पुरातनवादी, रेडिकल्स, उदारवादी, ये लोग बदलाव चाहते थे। अब इस इसके बाद होता क्या है यूरोप में, आप लोगों को बताएंगे। यूरोप में अभी जैसे इंडस 1815 के आसपास क्या होता है कि औद्योगिकरण स्टार्ट हो जाता है, कंपनियां बनती हैं, शहर बनते हैं, तो लोग वहाँ पे काम करते हैं। और वहाँ की कंपनियों की स्थिति ऐसी थी, वर्कर्स की स्थिति ऐसी थी कि उनसे मतलब पंद्रह पंद्रह घंटे काम कराया जाता था। अब सोच के देखो, वही बंदा अगर पंद्रह घंटे काम कर रहा है, आठ घंटे उसको सोने के लिए भी चाहिए, तो क्या एक घंटे में नहाएगा, पिएगा, खाएगा, क्या करेगा, मतलब उसको उसका जीवन ही कितना रह जाता होगा। तो यहाँ पे सोचने वाली बात है। तो यहाँ पे आ, क्या होता है, इस चीज़ के का अपोज करने के लिए आते हैं रेडिकल्स, यानी कि जो आपके परिवर्तनवादी हैं और उदारवादी। तो उन्होंने कहा कि भाई ये हालात सुधरने चाहिए। फिर आता है एक नई आइडियोलॉजी, एक नया चिंतन कह सकते हो, एक नया दर्शन कह सकते हो, जिसका नाम है समाजवाद। समाजवाद एक राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक चिंतन है, जो ये कहता है कि भाई समाज के जो साधन हैं उन पे सभी का स्वामित्व होना चाहिए, समाज का मतलब सब सभी समाज का होना चाहिए, सरकार का होना चाहिए, किसी के पास भी इंडिविजुअल प्रॉपर्टी नहीं होनी चाहिए। देखा जाए तो इस चैप्टर में हम रूसी क्रांति पढ़ेंगे, तो रूसी रूस में ही पहले सबसे पहले समाजवाद आया था एक तरीके से देखा जाए तो। रूस में जो समाजवाद आता है ना, मतलब आता कैसे है, क्योंकि जो फैक्ट्री ओनर्स थे, प्रॉब्लम कहाँ से स्टार्ट होती है, मतलब कोई भी नई चीज़ तब आती है जब पुराने से हमें प्रॉब्लम होने लग जाती है, है ना, पुराने से हमारा काम नहीं चलता है। तो फैक्ट्रीज़ में जो काम करते थे ना, कारखानों में जो काम करते थे, उन जो मजदूर थे बेचारे, उनकी कंडीशन बहुत ख़राब थी। तो उनकी कंडीशन को ठीक करने के लिए उन्होंने कहा कि भाई ये कंडीशन ना इसलिए ख़राब है क्योंकि कुछ लोग हैं, सिर्फ कुछ ही लोग हैं जो एक तरीके से कंपनी पे पूरी प्रॉपर्टी पे उनका अधिकार है, कुछ पैसे देते हैं मजदूरों को और काम वो कर लेते हैं। तो इसीलिए इन्होंने समाजवाद ने कहा कि भाई किसी का स्वामित्व ही नहीं होना चाहिए, एक बंदे का नहीं होना चाहिए, सबका ना सरकार के सरकार के पास होना चाहिए, जैसा कि आज के टाइम रशिया में है। समाजवाद का सबसे बड़ा एक चीज़ ध्यान रखेंगे कि ये निजी संपत्ति पर आधारित आधारित जो अधिकार हैं उनका विरोध करते थे। और अच्छे से समझना है तो अनअकैडमी पे मैंने दो लेक्चर बनाए हुए हैं, बिल्कुल फ्री हैं, ठीक है, फ्री में देख सकते हैं, नीचे लिंक भी दिया होगा। और आज भी हम पढ़ेंगे समाजवाद का, जितना मैंने कराया साथ के साथ मैं करूँगी। PURNIMA10 कोड लगाना है, नीचे जो लिंक दिया हुआ है उसको क्लिक करके नोटिफाई में पे प्रेस कर देना, तो आज की जो क्लास होगी आपकी रात को आठ बजे, आप वो क्लास अटेंड कर सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल फ्री में है और वहाँ पे भी आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो यहाँ बच्चों देखो, समाजवाद निजी संपत्ति का आधार आधारित अधिकारों का विरोध करता था। यह पूंजीवाद और मुक्त व्यापार के खिलाफ था कि भाई ठीक है, अगर जैसे मुक्त व्यापार का मतलब क्या है, अभी आजकल आपने देखा कि आलू के आलू के जो दाम हैं कभी ज़्यादा बढ़ जाते हैं, या प्याज के लगा लो, प्याज के ज़्यादा बढ़ते हैं, टमाटर के भी बढ़े हुए थे, प्याज के दाम कभी बढ़ गए कभी गिर गए। ये कैसे बढ़ते हैं? मतलब प्याज की कमी हो गई तो प्याज के दाम बढ़ जाएंगे, अगर ज़्यादा आ गए तो प्याज के दाम कम हो जाएंगे, अपने आप मार्केट के मार्केट के हिसाब से बढ़ जाते हैं। लेकिन ये इसके खिलाफ थे, ये कहते थे कि गवर्नमेंट डिसाइड कर दे सब कुछ। इसके अनुसार उत्पादन और वितरण समाज या राज्य के हाथ में होना चाहिए। समाजवाद में राज्य और नागरिकों के कर्तव्य व अधिकारों के वितरण पर भी विचार किया गया है। अब चलिए क्वेश्चन करते हैं इसके। समाजवाद से आप क्या समझते हैं, क्या समझते हैं बच्चा? ये एक ऐसी एक दर्शन है, एक ऐसा कह सकते हो, एक ऐसा चिंतन है जिसमें जो प्राइवेट प्रॉपर्टी होती है, निजी संपत्ति होती है, उसके खिलाफ बात की जाती है। कहा जाता है कि भाई सरकार के हाथ में सब कुछ होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए इनके क्वेश्चन आंसर्स को करते हैं। तो चलिए, समाजवाद से आप क्या समझते हैं? समाजवाद एक राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक चिंतन है। यह उत्पादन के साधनों पर समाज के स्वामित्व का पक्षधर है कि भाई समाज का या फिर सरकार का भी आप साथ में लिख सकते हैं, या सरकार का क्या होना चाहिए, स्वामित्व होना चाहिए, जो भी चीज़ें हैं। अब उत्पादन के साधन कौन से हैं बच्चा? आप लोगों ने फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन पढ़े थे ना, उत्पादन के जो कारक होते हैं वही जो है उत्पादन के संसाधन होते हैं। यह निजी संपत्ति के अधिकार के खिलाफ है। जो ये विचारधारा है, जो समाजवाद है, वो निजी संपत्ति नहीं होनी चाहिए। यानी कि जैसे अभी हमारे पास प्राइवेट प्रॉपर्टी, निजी संपत्ति का मतलब है जैसे अभी हम अपने घर में रह रहे हैं, सरकार का नहीं है ना वो घर, हमारा है, हम उसको जब चाहे बेच सकते हैं। निजी संपत्ति का ये निजी ये ये कहता है कि निजी संपत्ति किसी के पास होनी नहीं चाहिए, सब कुछ सरकार का होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए इसको और अच्छे से समझेंगे हम। देखो, लाइव क्लास होगी आपकी, ठीक है, हिंदी मीडियम वाले चैनल पे, और वो सैटरडे को आपकी कोई वर्कशीट नहीं आएगी, तो उस दिन हम इस चैप्टर को और अच्छे से पूरे समझेंगे, तब तक आप ओवरव्यू ले चुके होंगे। एक और चीज़, इसको, इसके आज हम एमसीक्यू करेंगे, जितना हमने चैप्टर कर लिया है, जितना आज आप पढ़ लोगे इसके एमसीक्यू करेंगे अनअकैडमी पे, तो लिंक को क्लिक करना, Press Notife me कर देना। समाजवाद के संपत्ति और उत्पादन के साधनों पर क्या विचार हैं? तो देखो, संपत्ति का तो उसने कह दिया कि भाई हम निजी संपत्ति के अधिकार का विरोध करते हैं। उत्पादन के साधनों का वो क्या चाहते हैं? वो चाहते हैं कि उत्पादन के जो साधन हैं उनका वितरण समाज या फिर राज्य सरकार के हाथ में होना चाहिए। राज्य का मतलब होता है यहाँ पे सरकार, ठीक है, ये ब्रैकेट में लिखा हुआ है। तो अब आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन में। क्या कह रहा है, पुरातनवादियों के क्या विचार थे? पुरातनवादी पुराने ही थे, वो यही चाहते थे, वो ये तो समझ ही चुके थे, उनको इतनी अक्ल तो आई गई थी कि भाई अभी जो परिवर्तन है उसे तो रोका नहीं जा सकता, तो परिवर्तन तो होगा ही। हालांकि उनका मानना था कि अतीत का सामना करना चाहिए और बदलाव को धीमी प्रक्रिया से ही लाया जाना चाहिए, ठीक है, वो ये मानते थे कि धीरे धीरे होना चाहिए, एकदम से उखाड़ कर नहीं फेंकना चाहिए। अब देखिए, आम चूल, हमारा देश अच्छा है यार, देखो मतलब कितने अनपढ़ रहे होंगे जब हमारा उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद हुआ होगा, तो हमारे नेताओं ने ये नहीं सोचा कि हम तो जो सिर्फ जिसके पास पैसा उन्हीं को वोटिंग का अधिकार देंगे। जैसे ही आज़ाद हुआ सबको वोटिंग का अधिकार दे दिया। ये मुझे बहुत अच्छी चीज़ लगती है अपने नेताओं की, मतलब जब आज़ाद हुए थे तो सबको अधिकार मिल गया और हम लोगों ने इतने दंगे भी नहीं किए, आराम से सब कुछ चल गया। आमचूल परिवर्तनवादी और उदारवादियों की विचारधारा की तुलना करनी है। जो परिवर्तनवादी हैं वो रेडिकल कहलाते हैं, इंग्लिश में आपकी एनसीईआरटी में दोनों में ही लिखा हुआ है। एनसीईआरटी मस्ट है भाई पढ़ना, ऐसा नहीं है कि वर्कशीट से काम चल जाएगा, एनसीईआरटी ज़रूर पढ़नी है। तो वे एक ऐसा राष्ट्र चाहते थे जो सभी धर्मों को समानता, समानता दे, ठीक है। वे वंश पर आधारित निरंकुश शासन के खिलाफ थे कि भाई राजा है तो क्या हो गया, किसी का मतलब कंट्रोल नहीं होगा क्या। वे सरकार के समक्ष व्यक्तियों के अधिकार की रक्षा के पक्षधर थे। वे चाहते थे कि जो सरकार है वो चुनी जाए, ठीक है, लेकिन वो ये नहीं चाहते थे कि ये जो है सभी को वोटिंग के अधिकार से मिल जाए। ये वाला जो पॉइंट है मुझे इनका बिल्कुल अच्छा नहीं लगा था, ठीक है। और ये चाहते थे कि न्यायपाल न्यायपालिका भी हो। अब रेडिकल्स मुझे सही लगे थे ये, और ये ना वुमेंस के वोटिंग के अधिकार में भी नहीं थे ये वाले, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए बच्चा, ये कहता है वे बहुमत, अब कट्टरपंथी बोले तो यहाँ पे परिवर्तनवादी लिख लेंगे, कट्टरपंथी भी आप आगे जाके जब पढ़ेंगे थोड़े बड़े हो जाएंगे तो इनको कट्टरपंथी ही पढ़ेंगे। परिवर्तनवादी जो थे, अब ये परिवर्तनवादी क्या थे, वे बहुमत के आधार पर शासन चाहते थे, महिलाओं के मताधिकार के लिए आंदोलन का समर्थन करते थे कि ठीक है भाई महिलाओं को भी अधिकार मिलना चाहिए। वे बड़े जमींदार और संपन्न उद्योगपतियों के विशेष अधिकारों के खिलाफ थे। वे निजी संपत्ति के खिलाफ नहीं थे, लेकिन कुछ लोगों के हाथों में संपत्ति हो इसके खिलाफ थे, ठीक है। तो ठीक है, ये हमारा हो गया। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये चार क्वेश्चन थे हमारे। I hope so अच्छे से समझ में आ गया होगा। चैप्टर की शुरुआत हो चुकी है बच्चा, एक भी वर्कशीट मिस मत करना, बहुत ही अच्छा चैप्टर है, मज़ा आएगा पढ़ने में। अगला चैप्टर भी तभी तभी समझ पाओगे जब ये समझ जाओगे, ठीक है।
चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है अगर वीडियो अच्छी लगी है, अच्छे से समझ में आ गई है, और अगर अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट करके मुझसे पूछना है। कमेंट करते रहा करो यार, नाम याद हो जाते हैं, बच्चों से जान पहचान बढ़ती है। Thank you, have a nice day, may God bless you.